हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel readable study point में। और मैं हूं राजीद और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं bihar board 12th class 100 marks English का second chapter Bharat is my home, जो लिखा गया है Dr. Zakir Hussain के द्वारा। तो ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपको नाम से ही, चैप्टर के नाम से ही पता चल रहा होगा। तो इस वीडियो में मैं पहले आपको Dr. Zakir Hussain के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट बात बताऊंगा, फिर उसके बाद इस चैप्टर का समरी बताऊंगा। तो पूरे अंत तक देखिएगा और अच्छे से समझिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दें। ओके, तो चलिए जान लेते हैं Dr. Zakir Hussain के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट बातें कि इनका जो जन्म है 8 फरवरी 1897 में हैदराबाद में हुआ था। ठीक है, 8 फरवरी एटी, 1897 में हुआ था हैदराबाद में। और इनका डेथ 3 मई 1969 में न्यू दिल्ली में हुआ था। ओके, इनका डेथ 3 मई 1969 में न्यू दिल्ली में हुआ था। और इनका प्रेसिडेंटियल टर्म 13 मई 1967 से 3 मई 1969 तक चला। ओके, यानी ये अपने जो इनका जो ये राष्ट्रपति बने थे, ये राष्ट्रपति का कार्यक्रम इनका कितना दिन तक चला था, तो ती-, 13 मई से लेकर 13 मई 1967 से लेकर 3 मई 1969 तक इनका राष्ट्रपति कार्यकाल चला। ओके, जिसमें इ-, इनका पूरा 5 साल भी नहीं पूरा था और इनका डेथ हो गया था, निधन हो गया था। ओके, चलिए और इम्पोर्टेंट बात जान लेते हैं इनके बारे में कि इनके फादर, इनके फादर का नाम था फिदा हुसैन खान और मदर्स का नाम था नाजनीन बेगम। ओके, चलिए तो ये था हमारे Dr. Zakir Hussain का कुछ परिचय, इंपॉर्टेंट परिचय, और ये जानना जरूरी रहता है सभी बच्चे को। ओके, तो चलिए आगे देखते हैं समरी, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और मैंने इस समरी में बहुत ही सिंपल वर्ड का यूज किया है, ज़्यादा हार्ड वर्ड का यूज नहीं किया है, तो अच्छे से समझिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दे। और वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके, तो देखिए, Bharat is my home is the part of speech delivered by Dr. Zakir Hussain just after taking the oath as the president of India. Okay, यहाँ पर कहने का मतलब है कि जो Bharat is my home है ये एक स्पीच का पार्ट है जो डिलीवर किया गया था, यानी दिया गया था Dr. Zakir Hussain के द्वारा। ओके, और किस कब, तो ये जब भारत का, भारत के राष्ट्रपति का शपथ लिए थे उसी के जस्ट बाद इन्होंने ये भाषण दिया था, Bharat is my home. Okay, चलिए अब भाषण में क्या-क्या बोले हैं और थोड़ा जान लेते हैं डीपली से इस बात को अच्छे से।
Thanks the people of the country who have considered him able for this highest office of the nation. Okay, और फिर जब Dr. Zakir Hussain Bharat के राष्ट्रपति का शपथ ग्रहण करके भाषण में बोलते हैं और सभी देशवासियों को धन्यवाद कहते हैं कि आप सभी ने मुझे ऐसा सक्षम समझा, एबल समझा इस उच्च कार्यालय के लिए, राष्ट्र के इस उच्च कार्यालय के लिए आपने मुझे एबल समझा, यानी जो राष्ट्रपति का पद था उसके लिए Dr. Zakir Hussain को सभी देशवासियों ने चुन-, मिलकर चुना था। ओके, तो इसलिए वो सभी को धन्यवाद कहते हैं, पूरे राष्ट्र की जनता को धन्यवाद कहते हैं। ओके, फिर आगे है, देखते हैं। He then pledges himself to the loyalty of our country and its people irrespective of caste, creed and language. Okay, और फिर यहाँ पर ये वचन लेते हैं Dr. Zakir Hussain कि मैं अपने देश का सेवा पूरे ईमानदारी से करूँगा, वफादारी के साथ करूँगा और यहाँ के जो कास्ट है, जाति, धर्म और भाषा है, इसमें कोई भी भेदभाव नहीं करूँगा। एकदम वफादारी से, ईमानदारी से मैं अपने फ़र्ज को निभाऊँगा और इसमें कोई भी जाति, धर्म या भाषा का कोई भी मैं इसमें भेदभाव नहीं करूँगा। ओके, भाषण में कहते हैं Dr. Zakir Hussain. चलिए आगे देखते हैं। He says India is his home and its people his family members. Okay, और उसी भाषण में कहते हैं Dr. Zakir Hussain कि जो Bharat है वो मेरा घर है और यहाँ की जो जनता है, जो लोग है, वो मेरे परिवार के सदस्य है। ओके, तो ये बहुत ही अच्छी लाइन बोले थे Dr. Zakir Hussain. आगे है, he ask the people of come forward and help him in the great task of building the character of our nation. Okay, और फिर उसके बाद जो Dr. Zakir Hussain है वो सभी जनता को बोलते हैं कि आप सभी आइए आगे और हमारे राष्ट्र का अच्छा निर्माण के लिए, उसके अच्छे आचरण के लिए सभी हमारा हेल्प कीजिए, ताकि जो हमको ग्रेट टास्क मिला है कि हमारे देश को बहुत, हमारे देश का जो आचरण है उसको बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छा बनाने के लिए। ओके, वो सबसे क्या कहते हैं, आग्रह करते हैं कि आप सभी आगे आएँ और हमारे देश के आचरण को महान निर्माण कार्य में मदद करें, जो हमारा देश का आचरण है उसको महान बनाने में मदद करें। ओके, चलिए आगे है।
He says self development is the first necessary to ensure the development of the society. Okay, और फिर बोलते हैं Dr. Zakir Hussain कि जो अपना विकास है वो पहले ज़रूरी है, जो हमारा अपना विकास है वो हमें पहले ज़रूरी है, उसके बाद ही हम समाज का विकास को निर्धारित कर सकते हैं। ओके, प-, अपना विकास पहले ज़रूरी है, तब उसी के आधार पर हम समाज का विकास निर्धारित कर सकते हैं। ओके, फिर आगे बोलते हैं he believes the past is alive and dynamic, और वो विश्वास रखते हैं कि जो हमारा भूतकाल है वो जिंदा है और गतिशील है। It is not dead, और वो मरा नहीं है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या बोलते हैं। It decide the quality of present and the prospect of our future. और बोलते हैं कि ये जो हमारा भूतकाल है ये मरा नहीं है, ये जीवित है और ये गतिशील है, और यही हमारे वर्तमान की, वर्तमान का जो क्वालिटी है उसको दर्शाता है, हमारा जो वर्तमान का गुण है उसको निर्धारित करता है और भविष्य के लिए संभावना व्यक्त करता है हमारा पास्ट ही। ओके, फिर आगे देखिए क्या बोलते हैं। Education is the most important element is determining the quality of a nation. Okay, और फिर यहाँ पर बोलते हैं कि जो शिक्षा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण तत्व है हमारे राष्ट्र के गुणवत्ता को निर्धारित करने के लिए। ओके, अब सभी को पता है कि एजुकेशन कितना इम्पोर्टेंट है, तो समझ में आ ही रहा है ये लाइन कि यहाँ पर बता रहे हैं Dr. Zakir Hussain की जो शिक्षा है हमारा सबसे महत्वपूर्ण तत्व है जो हमारे राष्ट्र के गुणवत्ता को निर्धारित करता है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं कि he calls for dedicated work towards the overall development of our country to make it a prosperous place to live in. Okay, और फिर लास्ट में कहते हैं कि, कि मैं चाहता हूं कि जो हमारा देश है उसके, उसका जो विकास हो वो चहुमुखी विकास हो, और इसके लिए हमें समृद्ध जगह चाहिए और इस सभी के लिए हमें एक समर्पित कार्य करना जरूरी है हमारे देश के प्रति। ओके, तो यही था समरी जो आपको मैंने समझाया और बहुत ही इजी लैंग्वेज में समझाया। तो वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। ओके, और उस पे उसके बाद मैंने जो इंग्लिश पढ़ाया अभी ऊपर समझाया उसका मैंने हिंदी में यहाँ पर सब कुछ दे दिया है कि ऊपर में क्या-क्या लिखा गया है, तो आपको और ही अच्छा होगा ओके समझने में। और आपको ये सारी पीडीएफ एकदम मुफ्त में मिल जाएगी, बस आपको मेरा telegram channel ज्वाइन करना है READABLE_STUDY_POINT। ओके, आपको ये सारी पीडीएफ मुफ्त में मिल जाएगी। तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके, आज भर के लिए इतना ही। गुड बाय, जय हिंद।